दोस्तों नमस्कार, मैं हूं दीपक हिमांशु और आप देख रहे हैं teaching wallah. EMRS शिक्षक भर्ती के लिए जो लोग अप्लाई करना चाह रहे हैं उन लोगों के कुछ क्वेरीज जो हमारे लास्ट वीडियोस पर आए हैं वो मैं आपको बताने वाला हूं कि सर ctet में किसे कितना मार्क्स चाहिए, क्या आरक्षण का क्या सिस्टम रहेगा और क्या बिना ctet भी मौका है, अगर है तो किसमें है, और ctet पेपर वन और डीएलएड वाले के लिए क्या ऑप्शन है। तो यहां पर मैं आपको इन सभी क्वेश्चंस के जवाब देने वाला हूं। तो सबसे पहले तो देखिए कि अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो ctet में किसे कितना मार्क्स चाहिए, उसके लिए आपको यहां पर जाना पड़ेगा और यहां पर आप देख लीजिए कि जो यहां पे मेंशन किया हुआ है टीजीटीज के लिए क्या लिखा हुआ है कि बस आपको इतना दिया हुआ है कि passed the central teacher eligibility test, है ना, ctet conducted by CBSE in accordance with the guidelines framed by the NCTE। तो यहीं पे ये चीज क्लियर हो जाता है कि जैसे कि क्या होता है, पहली बात तो यहां पर आप क्लियर हो जाइए कि ctet पेपर टू के बारे में ये बोल रहा है, ठीक है, पेपर वन पे भी हम बात करेंगे। तो सबसे पहली बात तो ये ctet पेपर टू के बारे में बोल रहा है, क्योंकि जब भी टीजीटी की बात होती है तो बाय डिफॉल्ट है कि आप भी जानते हैं कि सिक्स टू एट के लिए पेपर टू होता है, वन टू फाइव के लिए पेपर वन होता है, और ये वैकेंसी आपको सिक्स टू एट के लिए है, तो ये आपका पेपर टू हो गया। और उसके बाद जो जैसे ही आपको एज पर एनसीटीई लिख दिया ना, तो as per NCTE CTET already as per NCTE ही रिजल्ट जारी करता है। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं, बिहार में क्या होता है कि थोड़ा ज्यादा छूट है, मतलब जो सामान्य महिलाएं हैं, जनरल महिलाएं हैं, उनको भी बेरासी नंबर पे ही पास, पास माना जाता है, है ना। और जो एसटी या एससी कैटेगरी के बच्चे हैं उनको पचहत्तर नंबर पे पास मान लिया जाता है, लेकिन वो सरकार का, स्टेट गवर्नमेंट का अपना डिसीजन है। एज पर एनसीटीई वो हुआ जिसमें कि ctet रिजल्ट जारी करता है और क्वालिफाइंग सर्टिफिकेट देता है। आपको पता होगा कि ctet मार्कशीट सबको देता है लेकिन सर्टिफिकेट सबको नहीं देता है। तो ctet जिसको भी सर्टिफिकेट दिया इसका मतलब कि वो एज पर एनसीटीई है। कहने का मतलब कि अगर ओबीसी को बेरासी नंबर पे है या एससी एसटी को बेरासी नंबर पे है सर्टिफिकेट दिया है, अ, ctet ने, तो वो यहां पर अप्लाई करेंगे। इक्यासी नंबर वाले या अस्सी नंबर वाले नहीं कर पाएंगे। वहीं पर अगर जनरल में मेल फीमेल दोनों के लिए नब्बे नंबर रखा है एनसीटीई ने, तो वही उसमें अप्लाई कर पाएंगे। तो इसका एक लाइन में यही आंसर है कि अगर आपको ctet ने सर्टिफिकेट दिया है तो आप एलिजिबल हैं, अगर आपको ctet ने सर्टिफिकेट नहीं दिया है तो आप एलिजिबल नहीं हैं। ये बात हो गया इसके लिए। अब इसके बाद हम लोग बात कर लेंगे कि कितना मार्क्स हो गया। अब है कि बिना ctet किसको मौका मिलेगा और कहां पे मौका मिलेगा। तो दोस्तों ये जो मेन जो मैथ साइंस और जो एसएसटी के सब्जेक्ट्स थे उसमें तो आपको बिल्कुल ctet चाहिए ही चाहिए। और इसके बाद हम लोग डीएलएड और ctet पेपर वन पे भी बात करेंगे। तो लेकिन अब देखिए जो अलग अलग अब कॉम्बिनेशन है, टीजीटी में सिर्फ वही वैकेंसी नहीं है। टीजीटी में आपको म्यूजिक की वैकेंसी है, आर्ट्स की है, फिजिकल एजुकेशन की है और टीजीटी लाइब्रेरियन की है। तो इन सभी के लिए है ना, हॉस्टल वार्डन की है, तो इन सभी के लिए आपको ctet की आवश्यकता नहीं है, ऑल्दो ये टीजीटी वैकेंसी है। क्यों? क्योंकि इन ये पूरा प्रारूप ही अलग है। तो मान लीजिए कोई बैचलर डिग्री किया है म्यूजिक में तो उसको उसके बेसिस पर हो जाएगा, उनको ctet की आवश्यकता नहीं है। अगर कोई डिग्री इन फाइन आर्ट्स किया है, क्राफ्ट्स किया है, तो वो आर्ट्स में हो जाएगा, उसको आवश्यकता नहीं है। सेम फिजिकल एजुकेशन में, तो वहां पे आपको ctet की आवश्यकता नहीं है। जो रेस्पेक्टेड रेस्पेक्टिव जो आपका बैचलर डिग्री है, है ना, उसकी आवश्यकता है। या जैसे आर्ट्स में BEd degree in fine arts को भी अप्लीकेबल माना गया है तो उसकी आवश्यकता है। समझ गए? और अब ctet पेपर वन और डीएलएड सबके बारे में बात कर लेते हैं। यहां पर क्लियर ये मेंशन किया हुआ है कि आप जो भी यहां पर अप्लाई कर रहे हैं मेन टीजीटी वाले में, तो सिंपल सी बात डायरेक्ट लिखी हुई है कि बीएड डिग्री, बीएड स्लैश डीएलएड नहीं लिखा हुआ है, और सामान्यतया सिक्स टू एट में डीएलएड को मान्यता नहीं मिलती है। तो यहां पर इन्होंने क्लियर बीएड ही लिखा है, तो बीएड को ही मान्यता मिलेगी, डीएलएड को नहीं मिलेगी। ctet पेपर वन पर बहुत लोग कंफ्यूज होते हैं, तो ये तो मैंने बता दिया ctet पेपर टू चाहिए। ctet पेपर वन दोस्तों यहां पर कहीं पिक्चर में ही नहीं है। ctet डीएलएड भी आपका मान्य नहीं है, और जो ctet पेपर वन है वो क्लियर सी बात है कि ctet पेपर वन आपका वन टू फाइव के लिए होता है, और ये जो EMRS का स्कूल है वो सिक्स्थ से स्टार्ट होता है, है ना। ये सेम लाइक एनवीएस, ठीक है। तो नवोदय में भी अगर आप देखेंगे तो पेपर वन का सिस्टम नहीं है, क्योंकि यहां पर वन टू फाइव की यहां पर कोई बात ही नहीं है, स्कूल ही छह क्लास से हो रही है। तो ऐसी अर्हता परीक्षाएं जो वन टू फाइव के लिए ली गई है उसको वैलिड नहीं माना गया है। ऑब्वियसली ये ctet पेपर टू को ही मान्यता मिली है। उम्मीद करता हूं कि आपका कंफ्यूजन क्लियर हुआ होगा। अगर आप फॉर्म भरना चाहते हैं तो आपके लिए एक डिटेल वीडियो हमने बनाई है, वो भी जाके देखिए। और आपकी जो एलिजिबिलिटी है इस पर भी मैंने एक पूरा डिटेल वीडियो बनाया है कि कौन सा कॉम्बिनेशन के कौन सा साथ जाएगा, क्योंकि इसमें काफी सारे लूप होल्स हैं। तो उन सभी चीजों को मैंने बहुत डिटेल में समझाया है। बारह से पंद्रह मिनट का वो वीडियो है, चैनल पे आप जाके देख लीजिएगा। And thank you very much इस वीडियो को देखने के लिए। और भी कुछ क्वेरीज है तो आप बताइए, हम आपको उसमें कोशिश करेंगे मदद करने की। Thank you very much, bye bye, जय हिंद।